देखिए, ये लाल चौलाई है, जिसको लाल भाजी भी बोलते हैं, और इसको बहुत ही आसान तरीके से अपने टेरेस में उगा सकते हैं आप। इसको उगाने का एक सिंपल सा तरीका बताऊंगी आपको आज के वीडियो में, जिस beggeners भी भी बड़ी आसानी से उगा सकता है और एक महीने से पहले रिजल्ट मिलेगा बहुत ही शानदार। और क्या गलती नहीं करनी है और कौन-कौन सी सावधानी इसमें बरतनी है, आप पूरे वीडियो में बने रहिएगा। हेलो फ्रेंड्स, देखिए मैंने यहाँ पे मिट्टी तैयार कर ली है। मेरे गम जो क्यारी बनाई है मैंने पीछे साइड में, उसकी मिट्टी है जिसको धूप में सुखा दिया अच्छी तरह से, और मैंने इसमें आधा गोबर की खाद मिला दिया है। उसमें अच्छी मिट्टी को फुल Nutrition चार्ज कर लिया है, Nutrition वाला और मिट्टी उसको अच्छी तरह से बना दिया है। आप इसमें गोबर की खाद या वर्मी कंपोस्ट, लीफ मोल्ड कुछ भी डाल सकते हैं, किचन कंपोस्ट भी मिक्स कर सकते हैं। सिंपल मिट्टी में फिफ्टी फिफ्टी परसेंट का रेशियो भी रख सकते हैं। देखिए इस क्यारी में मैंने अभी सर्दियों में पालक और सरसों बोया था, जिसको कि मैंने निकाल दिया है, और उन्हीं ऊपर की मिट्टी को धूप में सुखा के इस तरह से गोबर की खाद में मिक्स करके ऊपर से लेयर डाल रही हूँ। तो फ्रेंड्स, आपने ज़रूर देखा होगा उस वीडियो को, जिन्होंने नहीं देखा फर्स्ट टाइम मेरे वीडियो को विजिट कर रहे हैं तो ज़रूर आप लोग देखिएगा। ऊपर आई बटन में मैं लिंक डा, डाल दूँगी और डिस्क्रिप्शन में भी लिंक डाल दूँगी, ज़रूर से देखिएगा फ्रेंड्स। ये दूसरे दिन है, मैंने इसमें थोड़ी सी नीम खली और कोकोपीट मिक्स करना है। ये सिंपल सी प्लेन मिट्टी में कोकोपीट ज़्यादा मिलाना था, मैंने मेरे पास कम था इसलिए मैंने कम मिलाया फ्रेंड्स। आप थोड़ा ज़्यादा अमाउंट में कोकोपीट मिलाइएगा, क्योंकि गर्मियों में ये कोकोपीट मिलाने से थोड़ी सी हमारी मिट्टी में नमी बनी रहेगी। तो इस तरह से दोनों को मिक्स करके अब मैं ऊपर से एक लेयर अच्छी तरह से बना दूंगी मैं, ताकि जब मैं इसमें बीज बोऊंगी तो बिल्कुल अच्छी तरह से मिट्टी में मिक्स रहे। तो ये लास्ट प्रोसेसिंग है ऊपर का, बीज बोने से पहले का। इस तरह से मैं इसमें बना करके सारा इक्वल मैंने कर दिया है लेवल में। और ये देखिए, ये cholai ke beej है, जिसको कि मैं हमारे नियर बाय नर्सरी से लेकर के, और ये इसमें है रेत। इन दोनों को मैंने मिला करके ही इसमें स्प्रिंकल करना है। रेत मिलाना फ्रेंड्स इसलिए मैं ज़रूरी बता रही हूँ आपको कि बहुत ही इसमें हेल्प मिलेगा हमें स्प्रे करने, स्प्रिंकल करने में, क्योंकि जो cholai ke beej होते हैं ना, बहुत ही सिल्की और बहुत बारीक बारीक होते हैं इसके दाने। तो मैं इसमें थोड़ा सा रेत मिला करके स्प्रे करूँगी तो बहुत सब जगह इक्वल इक्वल बराबर बराबर मात्रा में सब जगह स्प्रिंकल होंगे। क्योंकि कहीं पे कभी-कभी क्या होता है कि कहीं बीज की मात्रा बहुत ज़्यादा पड़ जाती है और कहीं पे बिल्कुल ही नहीं पड़ती है। तो इसलिए अगर हम रेत मिला करके एक साथ में दोनों को स्प्रे स्प्रिंकल करेंगे ना, तो बिल्कुल बराबर कहीं सब जगह में इक्वल लेवल में बीज का स्प्रेड होगा।
रेत की जगह मिट्टी भी मिला करके डाल सकते हैं और अगर सिंपल रेत भी अगर आप बिल्कुल ट्रेंड है फ्रेंड्स तो डायरेक्ट मिट्टी भी सॉरी डायरेक्ट आप बीज को भी स्प्रिंकल कर सकते हैं। लेकिन मुझे तो इससे बहुत हेल्प मिल रहा है। रेत मिला करके अगर मैं डाल रही हूँ तो देखिए इस तरह से बहुत ईजीली मेरे हाथ में आ रहा है और बराबर रेत और ये जो बीज है ना एक साथ में मिक्स होकर के नीचे अलग बिल्कुल एक बराबर लेवल में गिर रहे हैं। तो ये बहुत आसान तरीका है फ्रेंड्स, इसको beggeners के लिए बहुत हेल्पफुल है ये। मैंने लास्ट टाइम में इस क्यारी में आपके साथ में शेयर किया था कि मैंने इसमें चौलाई बोई थी फ्रेंड्स, लेकिन वो ना सर्दियों वाली चौलाई नहीं नहीं थी, सर्दी के सीज़न में मैंने बोया था पाँच महीने पहले, वो गर्मियों वाली चौलाई थी जो कि नहीं हुई है। एक दो आपको मिल जाएंगे इस क्यारी में। इस बार मैं स्पेशली नर्सरी वाले भैया को मैंने बोला कि पिछली बार तो हुआ नहीं था, तो उन्होंने कहा था वो आप ले गए थे गर्मियों वाले, उन्होंने गलती से दी थी, अब मुझे तो पता नहीं था, फर्स्ट टाइम बोया था मैंने। तो इस चीज़ की भी गलती नहीं करनी है, जब भी जिस सीज़न में बीज चाहे फूलों वाला, फलों वाला या फिर सब्जियों वाला बोए तो सीज़न का ध्यान रखना ज़रूरी है। तो ये बहुत बड़ी सावधानी बरतनी है। देखिए एक और गलती यहाँ पे मैंने किया कि इस तरह से मैंने ऊपर से ऐसा ऐसा देख रहे हैं आप क्या कर दिया मैंने कि हिला दिया, तो बीज उससे भी हिल गया, तो ये भी नहीं करना है। अब इसके ऊपर मैं बीज डालने के बाद में ऊपर से मैं मेरे गार्डन की जो गमलों की मिट्टी थी उसको मैं हल्का सा मैंने छान लिया ताकि जो मिट्टी वगैरह पत्ते पुत्ते जो भी पत्थर वगैरह मिक्स होंगे उसमें तो वो हट चुके हैं और प्लेन मिट्टी सिंपल स्मूथ सा है। ऊपर से मैं एक लेयर डाल रही हूँ। आप कोकोपीट भी डाल सकते हैं, कोकोपीट अगर है तो मेरे पास ख़त्म हो चुका है इसलिए मैं कोकोपीट के बजाय मिट्टी डाल रही हूँ। और ये डालना बहुत ज़रूरी है क्योंकि जो बीज है ना डायरेक्ट ऐसे ऊपर से हमने छोड़ना नहीं है, क्योंकि कई बार क्या होता है कि हवा तेज़ आंधी तूफान चलते हैं, बीज उड़ के इधर उधर चल जाते हैं। और जब हम कभी कभी पानी भी डालते हैं तो पानी के साथ में सबका बीजों का बहाव एक कहीं एक इकट्ठा एक जगह जमा हो जाता है। तीसरी बात क्या होता है कि चिड़िया वगैरह जो भी पक्षी वगैरह घूमते हैं तो वो खा जाते हैं बीजों को, तो इसलिए हमें ऊपर से एक लेयर मिट्टी या कोकोपीट की डाल देनी ज़रूरी है। तो इसके बाद में आप पानी स्प्रिंकल करना, पानी को भी डालते समय बिल्कुल एक ध्यान रखना, इस चीज़ का सावधानी रखना है कि हमें बिल्कुल डायरेक्ट पाइप से लेकर के ऊपर छोड़ नहीं देना है। उससे भी पानी का, पानी में क्या होता है कि मिट्टी का बहाव कट जाएगा और बीजों का इधर उधर सब छिड़काव हो जाएगा। तो इस तरह से हमें पानी देख सकते हो आप, मैं पाइप से कैसा दे रही हूँ, जैसा शावरिंग कर रही हूँ मैं, शावर की तरह स्प्रे होके निकल रहा पानी। अगर आपके पास स्प्रे बॉटल है तो बड़े वाला तो चार लीटर पाँच लीटर का उससे भी आप दे सकते हैं, लेकिन डायरेक्ट मग से और या पाइप को बिल्कुल छोड़ करके नहीं देना है। तो इस तरह से पानी देना, पानी का भी जैसे ध्यान रखना है कि जैसे अभी दे दिया मैंने तो इसको मिट्टी को हमें सिर्फ मॉइस्चर बना के रखना है, बिल्कुल सूखा भी नहीं रखना है। अब देखिए ये रिजल्ट आपके सामने फ्रेंड्स तेरहवां दिन का।
तीस तारीख का है, तीस तीन तेरहवां दिन। इससे पहले भी ये हो चुका था, लेकिन बीच में मैं कहीं आउट ऑफ चली गई थी। मैं वहाँ खाटू श्याम जी गई थी, तो दो दिन ये बिल्कुल इसमें पानी नहीं गया और मेरे बच्चों ने पानी डाला तो एक दिन तो उन्होंने बहुत ज़्यादा गीला छोड़ दिया, बिल्कुल गीला नहीं करना, सुबह शाम पानी डाल दिया, बहुत ज़्यादा अमाउंट में डाल दिया, पाइप से भी कहीं कहीं पे बिल्कुल छितर बितर हो गया। और दूसरी बात क्या है, एक दिन उन्होंने डाला ही नहीं, बिल्कुल सूखी हो गई मिट्टी, तो इसलिए लेट। और यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे बिल्ली ने बहुत तबाही मचा दी। दो तीन दिन बिल्ली ने यहाँ पे क्या किया, रात को आती थी और यहाँ पे लेट जाती थी। एक दिन उसने पूरा मिट्टी यहाँ से कुरेद दिया। तो इस पोर्शन में आप देख सकते हैं किस तरह से ग्रोथ नहीं हुई है, लेकिन बाद में इसकी ग्रोथ होगी यहाँ पे, क्योंकि बाकी जगह आप देख सकते हैं ग्रोथ है, वहाँ पे ग्रोथ जहाँ जहाँ पे है तो वहाँ पे बिल्ली ने तबाही मचा दी। और ये देख सकते हो अलग सा जो ये चौलाई है, ये लास्ट ईयर की जो सॉरी जो सर्दियों के टाइम में पाँच महीने पहले की है वो है, उसकी ग्रोथ अभी यहीं पे इतनी ही हुई है। और देखिए चौलाई का जो ये है चार चार यानी चौथा महीना, इसी महीने का अठारहवां दिन पूरे, तो ये बहुत पहले हो चुका था इस ये वाला रिजल्ट। बस जो मैंने आपको जो बीच में बताया कि पानी का थोड़ा प्रॉब्लम बच्चों ने कर दिया और मैं नहीं थी। तो देखिए इस तरह से ये अठारहवां दिन का रिजल्ट है फ्रेंड्स। तो इसको उगाने में कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। अगर छोटी सी भी क्यारी है आपके पास में नहीं है तो गमलों में भी आप इसको लगा सकते हैं। छः से सात इंच, दस से दस इंच तक के गहराई भी इसमें भी बहुत आसान से हो जाएगा। देख सकते हो ये मेरे पाँच इंच की क्यारी है और जिसको कि लकड़ी से बनाया हुआ है घर पे ही। तो फ्रेंड्स इस तरह से ये जो चौलाई की सब्ज़ी है ना, बहुत ही full Nutrition वाली है, फुल आयरन है इसमें इसमें विटामिन ए, सी और बहुत सारे पोषक तत्वों से भरपूर है ये सब्ज़ी। इसको अगर हम कंटिन्यूसली यूज़ करते हैं तो हमारे जो कई सारी डेफिशिएंसी, कई सारी बीमारियाँ जो इससे ठीक हो सकती है। देखिए बहुत कुछ बीज अपने आप ही जर्मिनेशन हो गए इस क्यारी में। तो फ्रेंड्स इस तरह से देखिए कितना शानदार रिजल्ट है। और बहुत अभी छोटे-छोटे कई जगह में ना जो cholai ke beej अपने आप ही हो रहे हैं, जो जिन्होंने लेट से जर्मिनेशन किया है, जहाँ पे बिल्ली ने भी बहुत तबाही मचा दी थी, वो भी अपने आप ही निकल रहे हैं। और ये देखिए नौ चार यानी तेईसवां दिन का रिजल्ट देखिए कितना शानदार, इनकी ग्रोथ कितनी अच्छी हो गई है जो पहले अच्छी तरह से जर्मिनेशन हो गया है। और बीच बीच में से बहुत छोटे छोटे बीज अभी और जर्मिनेशन हो रहे हैं फ्रेंड्स। तो इस तरह से अभी इनको कटिंग करने का टाइम आ गया है। घने हैं तो उनको हम जड़ से निकाल देंगे और जो बीच में फिर बाद में धीरे धीरे ये अपने आप होते रहेंगे। तो इसको कट करके हम तीन चार बार कटिंग करके इसकी सब्जी ले सकते हैं। कटिंग करके ये अपने आप और इसकी ग्रोथ हो जाती है। जैसे पालक को हम निकालते हैं ना काट करके तो फिर बढ़ते जाते हैं, वैसे चौलाई के साथ भी है। और, और ये हरी भी आती है, हरी और लाल दोनों प्रकार की होती है। इसके जड़ भी, इसके जो तने होते हैं उसके डंठल की सब्जी भी खाई जाती है, इसके बीज के भी लड्डू बनते हैं फ्रेंड्स, तो काफ़ी यूज़फुल होता है। इसको खाने से कोलेस्ट्रॉल वगैरह जो बीमारी होती है बहुत ही इसको ठीक करने में हेल्प होता है। रेगुलर अगर हम इसको यूज़ करते हैं, इसमें फाइबर बहुत ज़्यादा मात्रा में होती है, जो कि हमारे पाचन तंत्र के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है। देखिए, एक टमाटर का पौधा था, आपको दिखाया था मैंने उस समय जब क्यारी में लगा रही थी मैं, तो देखिए टमाटर पक चुका है। तो इस तरह से फ्रेंड्स beggeners भी बहुत आसान तरीके से इस तरह से अपने गार्डन में चौलाई को लगा सकते हैं। मैंने भी देखिए लगाया है, तो मेरे साथ फर्स्ट रिजल्ट है, ये बहुत ही अच्छा अनुभव हो रहा है मुझे, क्योंकि पहली बार मैंने लगाया है और इतना शानदार रिजल्ट मिल रहा है फ्रेंड्स।
ये तेरह चार का सत्ताईसवां दिन का रिजल्ट है ये पूरा। कितनी अच्छी तरह से इनकी ग्रोथ हो गई है। अब ये हार्वेस्टिंग करने के लायक हो गए हैं फ्रेंड्स। तो मैं हार्वेस्ट करूँगी तो भी आपके साथ मैं शेयर करूँगी इस के वीडियो को। आप लोग भी ज़रूर लगाइए। मैंने आपको लेट दिखाया इसका वीडियो क्योंकि मैं पूरा सेटिस्फाइड होना चाहती थी कि।
कि अगर मेरे मैंने लगाया है सारा, मैं सक्सेस हो जाऊंगी तभी मैं इसका वीडियो बनाऊंगी, क्योंकि मैंने जो सर्दियों में चौलाई बोई थी तो वो उसका रिजल्ट नहीं दिखा मुझे। तो इसलिए मैंने जब तक मैं सेटिस्फाइड नहीं होंगी, मुझे सफलता नहीं मिलेगी, मुझे अनुभव अच्छा नहीं आएगा, तो मैं आपको कैसे अनुभव बता सकती हूँ फ्रेंड्स, और आपको कैसे सिखा सकती हूँ। जब मुझे आएगा कोई चीज़ तभी मैं आपको बता सकती हूँ। तो इसलिए मैंने पूरा फुल प्रोसेसिंग आपको शुरू से लेकर के अभी तक का पूरा रिजल्ट दिखा रही हूँ कि मेरे से जब मैं beggeners मैंने मैंने फर्स्ट टाइम बोया है, सब्जियों का क्रेज़ मैं अब कर रही हूँ। पहले मैंने कभी सब्जियाँ नहीं बोई थी, तो मेरे से जब ये अच्छी तरह से उग गया है तो आप लोगों से भी उग सकता है। तो आप लोग भी ज़रूर अपने टेरेस का एक पार्ट में ज़रूर से सब्जी लगाइए अगर आप beggeners हैं तो। अभी आप इस वीडियो को देखने के बाद में फटाफट अपने टेरेस में एक पार्ट में कहीं पे भी लगाना शुरू कर दीजिए फ्रेंड्स, क्योंकि अभी सीज़न है। अभी आप बोओगे तो आपको महीने भर के अंदर ही आपको सब्जी खाने को मिल जाएगा। इस तरह से बिल्कुल ऑर्गेनिक, बिना केमिकल का अपने घर में अपने हाथ से उगाई सब्जी खा के देखिए, उसका स्वाद ही कुछ अलग होता है फ्रेंड्स। तो आपको वीडियो कैसा लगा ज़रूर बताइएगा कमेंट करके, और एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। वीडियो यहाँ तक आप लोगों ने पूरा देखा है तो इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद।